Hello friends, inter atrial septal aneurysm echo में कैसा दिखता है ये इस वीडियो में देखेंगे। नॉर्मल Inter एट्रियल सेप्टम एक स्ट्रेट लाइन होता है, सीधी लाइन में होता है और ये राइट और लेफ्ट एट्रियम को डिवाइड करता है। जब एट्रियल सेप्टम स्ट्रेट ना होके इस एट्रियल सेप्टम का जो सेंट्रल पार्ट है वो राइट या लेफ्ट साइड में बल्जिंग करता है और ये बल्जिंग मिनिमम टेन मिलीमीटर होनी चाहिए एडल्ट में और फाइव मिलीमीटर होनी चाहिए बच्चों में।
Atrial septal aneurysm एक इंसिडेंटल फाइंडिंग होती है, बट ये इम्पोर्टेंट फाइंडिंग है, जबकि ये एक से दो परसेंट एडल्ट पॉपुलेशन में पाया जाता है। ज़्यादातर लोगों में Atrial septal aneurysm अकेला ही मिलता है, लेकिन कुछ लोगों में ये एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट में Pfo और माइट्रल वाल्व प्रोलैप्स के साथ में भी मिल सकता है।
Atrial septal aneurysm कुछ पेशेंट्स में एट्रियल एरिथमिया कर सकता है और एट्रियल एन्यूरिज्म में वहाँ पे थ्रोम्बोसिस बन सकता है और थ्रोम्बोसिस फिर वहाँ से एम्बोलाइज होके स्ट्रोक बढ़ा सकता है। नॉर्मली इसमें ट्रीटमेंट की ज़रूरत नहीं पड़ती है और क्लिनिकल फॉलोअप करना रहता है, फॉलोअप echo कर सकते हैं।